हेलो दोस्तों केपीटी कंपनी का फाइव किलो हैमर मशीन मेरे पास repair करने लेके आया है। बोल रहा था मशीन में कंप्रेसर कम हो गया है। ये मशीन ज़्यादा दिन नहीं हुआ है, तीन महीना हुआ है। तो मशीन में क्या प्रॉब्लम है हमें चेक करना है। तो पहले हम इसमें मशीन को बाहर करने के बाद बीट फिटिंग करने के बाद हम लकड़ी के ऊपर टेस्टिंग जैसे करते सभी मशीन को टेस्टिंग करते हैं। तो इसमें एक कार्बन देते हैं कंपनी के ओर से, देखिए। तो कार्बन क्वालिटी बहुत ही अच्छे है, लग रहा है। तो फिटिंग करने के बाद पता चलेगा। तो मशीन को सब कुछ साइड में रख के मशीन को हम टेस्टिंग कर लेते हैं। कंप्रेसर नहीं हो रहा है तो मशीन में हम कंप्रेसर को चेकिंग करेंगे। इसमें जो मार्केट वाला बीट है इसको नहीं, इसको डालते हैं। तो इसमें हम बीट को इसमें डाल लेते हैं। इसमें क्या प्रॉब्लम हो रहा था, बोल रहा था इसमें कंप्रेसर नहीं हो रहा है, तो हमें कंप्रेसर भी चेक करना है। पहले हमें लकड़ी लेते हैं, इसको पहले स्विच में टेस्ट करते हैं, उसके बाद हम मशीन चलाते हैं। कंप्रेसर बहुत ज़्यादा नहीं, कम है, तो उसको खोल के चेक करना है इसमें क्या हुआ है। मशीन इस बंदे का है, वो बोल रहा था इसमें कंप्लीट हो गया है। तो मशीन हम मशीन में थोड़ा स्पार्क भी हो रहा है, मशीन में थोड़ा स्पार्क हो रहा है। तो मशीन को हम खोल के चेक करते हैं इसमें क्या हुआ है। पहले हमें इसमें जो आप पिस्टन डालते हैं ना, उसमें जो O-ring होता है, O-ring ख़राब हो जाने से कंप्रेसर कम हो जाता है। तो हमें इसको चेक करना है। नया मशीन है तो कैप ओपन करके देखते हैं। देखिए इसमें क्या किया है। तो ये मैं जो मशीन है ना, इसमें ग्रीस थोड़ा ज़्यादा भर दिया, इसी वजह से शायद O-ring ख़राब हुआ है। तो ग्रीस ज़्यादा भरने से भी ख़राब होता है।
तो इसमें प्रेशर बहुत ज़्यादा बन जाता है, तब O-ring जल्दी जल्दी ख़राब हो जाता है। ये जो केपीटी कंपनी का हैमर मशीन होता है ना, इसमें एक प्रॉब्लम होता है। इससे सिलेंडर जो है ना, सिलेंडर थोड़ा ख़राब होता है तो इसमें जो compressor है जल्दी जल्दी ख़राब हो जाता है। ये मशीन मैंने तीन साल पहले एक भेजा था। मशीन में क्या प्रॉब्लम है, ये मशीन का जो compressor है जल्दी जल्दी ख़राब होता है। तो ये ख़राब होने का जो कारण है मैंने पता किया था, इसमें जो सिलेंडर है ना, कंप्लीट सिलेंडर, इसको आप चेंज कर देंगे ना, मशीन में प्रॉब्लम कुछ नहीं रहेगा, जल्दी ख़राब नहीं होगा। इससे सिलेंडर में प्रॉब्लम होते हैं। तो आप पूरा वीडियो को देखिए, हम आपको दिखाएंगे इसमें प्रॉब्लम कहाँ पर है, तो इसमें किस लिए इसमें O-ring जल्दी ख़राब हो जाता है। आपको और एक चीज़ के बारे में हम जानकारी देंगे। इसमें जो O-ring fitting होता है ना, दो O-ring होता है, दो O-ring का अलग काम होता है, दो O-ring अलग होता है। तो दो O-ring का अलग क्या काम होता है आपके साथ हम शेयर करेंगे, पूरा वीडियो आप देखिए, तो हम आपको आज कुछ अलग जानकारी शेयर करेंगे। धीरे से मशीन को हम ओपन करते हैं तो थोड़ा टाइट होता है, तो हाथों से बड़े से पकड़ के हम उसको धीरे से ओपन कर लेते हैं। बड़े से ओपन हो गया है। तो इसमें जहाँ पे स्ट्राइकर फिट है ना, स्ट्राइकर थोड़ा नीचे चला गया, इसमें compressor कम है, तो इसमें O-ring भी थोड़ा ख़राब हुआ है। तो धीरे से हम ऐसे नीचे करने से आ जाएगा हाथों में, हम आपको दिखा देते हैं। देखिए थोड़ा बाहर हो रहा है, देखिए बड़े से बाहर हो गया है। तो इसमें compressor उतना ज़्यादा नहीं है, देखिए बड़े से बाहर हो रहा है। तो इसमें compressor कितना है हम आपको दिखा देते हैं। देखिए थोड़ा फ्लैश ऑन करके हम आपको इसमें डाल के दिखा देते हैं। देखिए बहुत ही ज़्यादा ग्रीस दिया था, देखिए ऐसे ऐसे इजीली चला गया अंदर। इसमें नया O-ring डालने से क्या होता है, वो टाइट रहता है, आपको हाथों से इसको प्रेस करके अंदर डालना है। तो जब इसमें नया O-ring fitting करेंगे तो आप आपको दिखाएंगे। तो इसको जो सिलेंडर है, सिलेंडर में कहाँ पे खराबी है आपको साफ सफाई करने के बाद दिखाते हैं। एक वीडियो दिया था दो चार दिन पहले, वो वीडियो में आपको एक चीज़ देखा था, यहाँ पे जो जहाँ पे हम चीजल का बीट फिटिंग करते हैं ना, ये देखिए मैंने जो स्ट्राइकर जहाँ पे इसमें टक्कर मारते हैं ना, जैसे जंपिंग बूस जो होता है छब्बीस एम एम कूड़े में हमार में, काम तो सेम होता है। तो एक कभी कभार क्या होता है, लॉक हो जाता है। तो लॉक होने पर आपका जो हैमरिंग रुक जाता है, तो आपको आगे से हैमर से ठोक के उसको नीचे करना है, नहीं तो कभी कभार क्या होता है, नीचे बैठ जाता है, तब पीछे से ठोक के आगे करना है, नहीं तो खोल के आपको सही करना है। कभी कभार आप खोल नहीं पाओ, बहुत ही ज़्यादा जैम होता है, थ्रेड में टाइट होता है, कभी कभी गोंद से भी बढ़िया से चिपक जाता है। तो आपको ऐसे ठोक के उसको ठीक कर लेना है। उसके बाद थोड़ा ग्रीसिंग करने के बाद वो बहुत बढ़िया से काम करते हैं, आप बढ़िया से काम कर पाओगे। स्ट्राइकर और O-ring को हम बढ़िया से साफ करते हैं, तो हम आपको कुछ डिटेल्स जानकारी शेयर करेंगे। देखिए इसमें जो O-ring है ना, तो O-ring का जो कलर है, आप देखिए इसमें कलर है ब्लैक। तो इसमें जो O-ring है, O-ring का कलर है ब्लैक। तो पिस्टन में जो O-ring होता है ना, उसका कलर थोड़ा अलग होता है। तो इसमें जो पिस्टन और स्ट्राइकर है, उसमें दो O-ring अलग अलग फिट होता है। O-ring का साइज तो सेम है, उसमें देखिए ऐसे फिटिंग रहता है। तो थोड़ा साफ सफाई करने के बाद आप आपको दिखाते हैं। तो five kilo hammer KPT company जो कनेक्टिंग रॉड है वो थोड़ा अलग होता है, थोड़ा पतला है। तो आपके साथ हम शेयर करते हैं, पूरा वीडियो आप देखिए। थोड़ा साफ सफाई करने के बाद आपके साथ हम शेयर करते हैं। इसमें जो कनेक्टिंग रॉड है ना, थोड़ा अलग है, बहुत ही पतले है। तो इसमें जो देखिए पिस्टन भी हम साफ सफाई कर लिए हैं, आपके साथ कुछ शेयर करते हैं। मेरे पास जो कनेक्टिंग रॉड है तो ये थोड़ा अलग होता है। तो इसमें हम जब भी इसको डालेंगे ना, थोड़ा प्ले होता है। देखिए हम आपको डाल के दिखा देते हैं, बहुत ही गैप है। देखिए इसमें गैप थोड़ा ज़्यादा है। देखिए मेरे हाथ पे दो अलग अलग है, तो मेरे एक अलग मैंने रखे थे, वो बहुत ही अच्छे हैं। तो उसी को मैं पिस्टन में फिटिंग करके आपको दिखाते हैं। देखिए ये थोड़ा प्ले हो रहा है, और मेरे पास जो और एक है बहुत ही अच्छे है। तो इसमें फिटिंग होंगे तो इसमें गैप कम रहेगा। गैप कम रहने से क्या होता है, इसमें जो पिन है, पिन में घर्षण कम होता है, आगे पीछे होने से जल्दी ख़राब नहीं होगा, बड़े से फिटिंग रहेगा। तो इसको आप फिटिंग कर पाओगे। आपको ये देख के फिटिंग करना है, इसमें एक छेद भी होता है, इसमें नहीं है। ये जो कनेक्टिंग रॉड है इसको हम फिटिंग कर लेते हैं। तो हम O-ring के बारे में कुछ जानकारी आपके साथ शेयर करते हैं। देखिए सौ मास्टर कंपनी का O-ring है, तो नया O-ring हम इसको कटिंग करते हैं। मेरा हाथों पे ग्रीस लग गया, इसी वजह से पैकेट हम काट नहीं कर पा रहे हैं। तो देखिए इसमें दो O-ring, देखिए O-ring का कलर भी अलग है, एक थोड़ा लाइट कलर, एक थोड़ा डीप कलर। इसमें O-ring का कलर तो सेम है, तो कलर में थोड़ा चेंज है। तो मशीन के जो O-ring फिटिंग रहते हैं उसमें भी कलर आपको चेंज देखने को मिलते हैं। तो इसके में कुछ डिटेल्स जानकारी यहाँ आपके साथ शेयर करते हैं। ये जो दो O-ring होता है ना, O-ring दो अलग अलग है। जो स्ट्राइकर में O-ring फिटिंग होता है वो अलग होता है और जो पिस्टन में O-ring फिटिंग होता है वो अलग होता है। तो आप जब ऐसे पाउच में ख़रीदते हो ना तो उसमें आपको अंतर दिखाई देगा। आप मार्केट में बहुत सारे O-ring खरीदते हो तब आपको दिखाई नहीं देगा। जैसे 220 हमार, 26 हमार में जैसे हम O-ring करते हैं, बहुत सारे O-ring खरीद लेते हैं, उसमें ऐसे अंतर नहीं देखने को मिलते हैं। देखिए दो अलग अलग O-ring का कलर है। तो ये O-ring ख़राब हो गया। ख़राब होने का इसमें जो कारण है ना, तो इसमें ज़्यादा ग्रीस डालने से ऐसे छेद छेद हो गया। क्यों? इसमें जब से एयर बहुत ज़्यादा प्रेशर से गुजरते हैं ना, तब ये ख़राब हो जाता है। तो इसके ख़राब होने का रीज़न तो हमने इसको ख़राब किया था, तो इसमें ग्रीस ज़्यादा भर दिया था। इसमें जो सिलेंडर है ना, सिलेंडर में एक ख़राबी होता है, सिलेंडर के अंदर कुछ प्रॉब्लम है, आपके साथ हम शेयर करते हैं, थोड़ा साफ सफाई कर लिया। देखिए इसमें उंगली को अंदर डालने पर आपको महसूस होगा इसमें कुछ सामान से कुछ टच हुआ है। नया मशीन है, तीन महीना हुआ है मशीन। देखिए इसमें थोड़ा कट है। मेरे बातों का आपको विश्वास नहीं है तो आप ये मशीन खरीदना, खरीदने के बाद आपको पता चल जाएगा इसमें compressor जल्दी जल्दी ख़राब हो जाता है। इसको ठीक करने का उपाय एक ही होता है, इसको सिलेंडर को आपको चेंज करना है तो मशीन बड़े से चलेगा, कुछ भी प्रॉब्लम नहीं रहेगा। मशीन में जो भी पेयर पास दिया है बहुत ही अच्छे हैं, इसमें कुछ भी प्रॉब्लम नहीं होता, बड़े से काम होता है। इसमें सिलेंडर में प्रॉब्लम होता है, इसी वजह से आपको O-ring जल्दी जल्दी ख़राब हो जाता है। तो मशीन में आपको ग्रीस थोड़ा देना है, नहीं तो प्रॉब्लम होता है। तो इसमें जो कनेक्टिंग रॉड है इसमें बड़े से फिटिंग होता है, दोनों में प्ले बिल्कुल एक जैसा है, इसमें कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है। तो हम सभी को चेक करते बारीकी से। देखिए दोनों में प्ले सेम है। इसमें जो रोलर रहता है ना, वो थोड़ा प्ले ज़्यादा होता है। रोलर से का ए वाला कनेक्टिंग रॉड बहुत ही अच्छे होता है। जब भी इसमें O-ring फिटिंग करेंगे ना, तो O-ring को हमें देख के फिटिंग करना है। तो इसमें दो O-ring होता है, दो O-ring का कलर अलग होता है। जो देखिए इसमें जो ए वाला O-ring है ना, तो हमें थोड़ा देख के फिट करना है। तो इसमें कलर आपको दो अलग अलग देखने को मिलेगा। ये जो ड्रिप कलर का O-ring होता है ना, तो इसमें हमें सॉफ्टनेस को देख के चेक करके फिटिंग करना है। तो ये जो O-ring थोड़ा डीप कलर का होता है तो हम उसमें कुछ चेक किए हैं तो आपके साथ हम शेयर करते हैं। जो डीप होता है थोड़ा लाइट नहीं है, ये जो सॉफ्ट है और ये थोड़ा हार्ड होता है। देखिए जो हार्ड वाला O-ring है वो स्ट्राइकर में आपको फिट करना है, तो ये थोड़ा हार्ड होता है, इसको आपको स्ट्राइकर में फिट करना है। और जो सॉफ्ट O-ring होता है ना, तो वो उसका कलर थोड़ा लाइट होता है, हल्का कलर का होता है। तो पिस्टन में आपको ग्रीन कलर का O-ring देखने को मिलेंगे सभी फाइव किलो हैमर में। और उसमें और एक ब्लू नहीं तो रेड नहीं तो आपको ब्लैक, ऐसे कुछ कलर में जो मिलते हैं आपको। प्रेशर उसमें चेक करना थोड़ा हाथों से, तब देखने को मिलेंगे। स्ट्राइकर में जो O-ring फिटिंग होता है वो थोड़ा हार्ड होता है और पिस्टन में जो O-ring फिटिंग होता है वो थोड़ा सॉफ्ट होता है। तो आपको देख के फिटिंग करेंगे ना तो O-ring जल्दी ख़राब नहीं होगा, बड़े से चलेगा। मैंने बहुत दिन से काम कर रहा हूँ, मैंने कलर चेंजिंग देखी है, मेरे को कभी सवाल नहीं हुआ ये कलर ऐसे क्यों होता है। और O-ring जो दिए जाते हैं उसमें भी कलर थोड़ा चेंज होता है, उसका कारण क्या है। मैंने कुछ आज खोज किया था तो आपके साथ शेयर किए हैं। आपको अच्छा लगा तो मेरे ये जो खोज को आप लाइक करना, कमेंट करके बताना मेरे खोज आपको कैसा लगा। तो मशीन में जो भी टेक्नोलॉजी कंपनी यूज़ किए है, किसी के साथ शेयर तो नहीं करते, हमें उसको खोज करना है, हमें सीखना भी है। देखिए इसमें कंप्रेसर बड़े से काम हो रहा है, हाथों से हम प्रेशर से अंदर डाल रहे हैं। तो हम ग्रीसिंग करने के बाद मशीन को फिटिंग कर लेते हैं, तो बड़े से मशीन चलेगा।
आपको मशीन में जब भी ग्रीस करना है ना तो थोड़ा करना है, ज़्यादा नहीं करना। ज़्यादा करने से हीट होता है, हीट होने के वजह से O-ring ख़राब होने का चांस होता है। तो आपको थोड़ा ग्रीस करना है, कितना ग्रीस करना है आपको दिखाए थे, ज़्यादा नहीं, थोड़ा ही करना है, उसमें गैप भी आपको छोड़ना है। मशीन में कार्बन थोड़ा फ्लाश हो रहा था तो कंपनी की ओर से जो कार्बन दिया है वो कार्बन हम फिटिंग करके देखते हैं, बढ़िया से चलेगा तो ठीक है, नहीं तो नया कार्बन हमें डालना है।
আগুন মারছে। বিরাট আগুন মারছে।
দেখে ভালো করে চেক করে রাখ বুঝলে তাড়াহুড়া দরকার নেই। কালকে নেবো।
তাড়াহুড়োর কিছু নাই, কাজ তো অন্য কার্বন লাগাবো আর কি। তাহলে মেশিনটা খুলে দেখবো কি হয়েছে।
কালকে লিখবো হ্যাঁ?
ঠিক আছে।
কত হবে গো পয়সা মোটামুটি?
যদি কার্বন লাগে তাহলে তোমার দুশো টাকা পড়বে, কার্বন না লাগলে দেড়শো টাকা পড়বে। मशीन के साथ जो कार्बन दिया था वो डालने पर बहुत ही ज़्यादा फ्लाश दे रहा था। मेरे पास जो कार्बन होता है अग्नि कंपनी का कार्बन हम ज़्यादा यूज़ करते हैं, अग्नि योरकर, तो वो कार्बन इसमें फिटिंग किया है, बहुत ही अच्छे से मशीन चल रहा है, उसमें स्पार्क नहीं हो रहा है। तो चीजल फिटिंग करने के बाद मशीन को हम टेस्टिंग कर लेते हैं, कंप्रेसर कितना ज़्यादा हुआ है। तो इसमें पॉइंटिंग चीजल
थोड़ा अंदर इसको चेकिंग करेंगे
है, तो ये डालने के बाद लकड़ी के अंदर जल्दी घुस जाएगा, बाद में प्रॉब्लम होगा, इसी से हमें टेस्टिंग करना है।
ये भी खराब हुआ, ये भी खराब हुआ है, चलेगा।
तो चीज़ को फिटिंग करने के बाद मशीन को हम चला लेते हैं।
बहुत ही अच्छा हुआ है। इसको डाल दो। तो हम इसे हम निकाल लेते हैं। इसके बाद हमें इसको क्या करना है, इस टाइप से डाल देना। इसको डाल।